नमंबर का महीन एकदम आलस वाला होता है सुबह उठने का मनी नहीं करता है लेकिन क्या करें अपने छोटे छोटे टार्गेट को पूरे करने हैं तब ही एक बड़ा टार्गेट अचीव होगा करते हैं अपने दिन की शुरुवात गरम पानी के साथ और पहला सेशन हम ऑप्शनल का लगाएंगे क्योंकि कि अर्ली मॉर्णिंग माइंड पूरी तरह से फिरिस रहता है और बहुत सारे स्टेडीज में पाया है कि सुबह सुबह पढ़ाई करने से हमारा ब्रेन हंड़ेट परसंट फंक्शन करता है तो बहुत सारे लोग सुबह उठते ही मैध सॉल करते हैं पहला सेशन हम ऑप्शन कि वह हम लाइबरेटरी में चले करेंगे दो बार में दस साढ़े दस वेर तक जल्दी से इसे कंप्लीट करते हैं तो हमारा पहला सेशन हो गया कंप्लीट साढ़े साथ बज गए चलते हैं जिम और जिम जाने से पहले प्रिवर काउट हमारा है एक ब्लेक कॉफी और अरली मारनिंग एमटी श्टमक इक साइज होती ही नहीं इसके थोड़ा एनर्जी चाहिए चाहिए ऐसा पर आखिए करें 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 ही हाद कि वे जूड़ें ते कि अने किस वाला मूल पी नंडे में है जो मिला जो जुड़ें जो एक इसमाल दो पुड़ें तीन अंडे ले आया था, एक कलका पड़ा हुआ था, उसे भी वाइल कर लेते हैं आज वहने नास्ता बना लिया है, चने फ्राइ कर लिये, दो केले, ब्राउन ब्रेड है, इसमें पीरिस बटर लगा लिया, दूद है, अंडे अभी वाइल हो गया है अब जल्दी से नास्ता करते हैं, फिर नाहाते हैं, उसके बाद फिर लाइबरेरी निकलते हैं कितना भी जल्दी कर लो, लेट होई जाता है, सुचा था 10 बज़े निकल जाओंगा, 10 बच के 10 मिट हो गए सबाद 10 बज़े तक लाइबरेरी आने के बाद, अब हमारा सेकंड सेशन होगा, पॉलिटी रिवीजन का, और मैं रिवीजन कर रहा हूँ NCRT जीष्ट है मेरे पास, पॉलिटी की ये है, महस कुमार बर्णवाल की, और पॉलिटी के लिए लक्षमिकान तो अपना है ही है, कोई भी सब्ज़ेक्ट हो, उसका बेसिक नॉलेज के लिए NCRT बहुत जरूरी होता है, मैं लास्ट इयर का एक कुईशन देख रहा था, उ मीमो UPSC एप की तरफ से, जब कोई UPSC की तयारी सुरू करता है, तो प्रापर गाइडेंस ना होने की वज़े से, उसकी तयारी ठीक से हो नहीं पाती है, UPSC की प्रिप्रेशन NCRT से सुरू करनी चाहिए, क्योंकि UPSC का बेस ही होता है NCRT, और मीमो UPSC एप में आपको NCRT बेस्ट सभी सब्जेक्ट के क्विश्चन मिल जाएंगे, वो भी क्विज फॉर्म में क्विश्चन दिया गया है, और एंस्वर गलत होने पर एक्स्प्लानेशन भी दिया गया है, मीमो UPSC एप में आप क्विज खेलकर नॉलेज गेन कर सकते हैं, और बोर भी नहीं होंगे और पॉलिटी के लिए लक्षमिकान जैसे इस्टेंडर बुक से UPSC लेवल के क्विश्चन को इजी लेंग्वेज में दिया गया है, ताकि बिगिनर्स एजली सॉल्व कर पाएं, और मीमो UPSC एप डाउनलोड लिंक डिस्क्रिप्शन में है, और वीकली करेंट अफेर्स के मेस खाना काने के लिए, और आज मेस में हमारे बना था लौकी की सबजी, इसलिए मैं मेस गया नहीं, मैं इसे वापस चलाया, और मैं अभी आया हूँ होटल, और यहां पर आज खाएंगे हम छोले और तंदूरी रोटी, और यह तंदूरी रोटी है पेर मेहदे की, जो एक इस डिटी की प्राबलम हो जाती है, इससे, मैं डेली खाता नहीं, बस कभी-कभी, जिस दिन मैस में नहीं जाना रहता, उस दिन मैं चलाता हूँ यहां पर, यहां के छोले बड़े अच्छे बनते हैं, एक मुझे तक लंच करने के बाद मैं वापस आ गया, लाइबरी मेरा सारा समान वैसे पढ़ा हो था, तो अब हमारा थर्ड सेशन होगा, आप्शनल का, और आप्शनल की दो क्लास मैं इसलिए कर रहा हूँ, ताकि यह नवंबर तक कंप्लीट हो जाए, और दिसमबर, जनवरी, दो महिने एंसर प्रैक्टिस करके इसे खतम कर देंगे, बाकि फर आप्शनल में जिसके अच्छे माक्स हैं, वही मेंस क्वालिफाई कर पाएगा, पांच बज़े तक हमारी ऑप्शनल की क्लास कंप्लीट हो गई है, अब एक घंटे का रेश्ट लेंगे पांच बज़े से शे बज़े तक, क्योंकि कांटिन्यू पढ़ाई करते करते, अगर और हमारा लाइब्रेरी में है लास्ट सेशन, छे बज़े से साड़े आठ बज़े तक, और इस सेशन में मैं कर रहा हूँ, मेंस का पीवाई क्यू, पॉलिटी का है, जो सुबह में टॉपिक पढ़ाता, उसी का मेंस का कुईशन में देख रहा हूँ, और यह मॉडल एंसव है, बहुत सारे कोचिंग के यह कंपाइलेशन बुक आती है, पूरी सेंपल एंसवर रहते हैं उसमें, जिसे एक बेसिक आइडिया लग जाता है कि अपने एंसवर को कैसे फ्रेम करना है, तो अगर आपको भी ऐसे प्राबलम होती है एंसवर लिखने में, तो किसी भी कोचि के जो वो एक्सपर्ट द्वारा एंसवर लिखे रहते हैं, रात के बच के साड़े आठ सारे सेशन्स होगे कंप्लीट, एक लास्ट रह गया है न्यूज एनलिसिस का, डिनर करने के बाद लास्ट में उसे लगाएंगे दिन, सारे बुक्स रख देते हैं अंदर और अब चल अच्छी है, इसमें प्योर मैदा नहीं है, इसमें आटा भी मिक्स किया है, तो यह जाद दिन उक्सान तो नहीं करेगा, यह रोटी तो डेली चल जाएगी, कोई निक्कत नहीं रहता इसमें, अचानक से याद आए कि चना नहीं है, चना खतम हो गया, तो चना ले ले लेते तो हमारा डिनर बन गया है दाल रोटी तो बाहर से लिया था अंडे पना लिया अमलेट दो अंडे का और ये थोड़ा सा सलाथ जब से प्याज महेंगा हुआ है तब से ये प्याज आ रहा है तो अब जल्ली से खाते हैं उसके बाद फिर न्यूस देखते हैं साड़े नो बजय तक डिनर कर लिया कंप्लीट और आदे घंटे घर पे बात करने के बाद अब हमारा लाश्ट सेशन दस बज़े से रहेगा ग्यारा बज़े तक पचास पिनट या एक घंटे जो भी लगे न्यूज मैं हार्ड कापी सिर्फ संडे संडे ही पढ़ता हूं किसी ने कमेंट किया था कि कौन से कोचिंग का न्यूज एनलिसिस बढ़िया रहता है तो सारे कोचिंग का बढ़िया रहता है सब में टीचर अच्छे होते हैं बस सबका समझाने का तरीका अलग अलग रहता है तो आप सारे लोगों का एक एक दिन का देख लो जो आपको अच्छा लगे वो कर सकते हो मेरा सजेशन ये रहेगा कि अगर आप हिंदी मीडियम हो तो दीपक याद ओफ एजुकेशन नाम से चैनल है उनका वीडियो अच्छा रहता है इस्टडी आईक्यू का भी अच्छा है और इंगलिस मीरियम के लिए मैं जो देखता हूं वो वाजी राम या फिर बाइजूस इन दोनों का बहुत अच्छा रहता है बागे सबकी अपनी अपनी च्वाइस है जिसे जो पसंद आ जाए सुगाज यह था मेरा आज पूरे दिन का रूटीन आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा हो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर देना फिर मिलेंगे किसी और बुलाग में तब तक के लिए बाइ बाइ